नमस्कार सभी को, आप सबका स्वागत है Arunachal Today न्यूज़ चैनल में। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि जब भी हम रिपोर्ट बनाते हैं, मुद्दे की बनाते हैं, लोगों की भलाई के लिए बनाते हैं। और इस वक्त I guess आप पीछे विजुअल्स एंड मेरे पीछे देखकर पता लग ही गया होगा कि इस वक्त हम आए हुए हैं नामसाई के डिप्टी कमिश्नर के ऑफिस में। और मैं बता दूं, कुछ दिनों से हम यहीं पे नामसाई डिस्ट्रिक्ट पे थे, तो हमें खबर मिला कि कुछ महीने पहले मेडिकल सुपरिंटेंडेंट के द्वारा कुछ एडवर्टाइजमेंट किया गया था, जिसके चलते एक candidate का कहना है कि उन्हें डिप्राइव किया गया है वो एडवर्टाइजमेंट में। तो वो आज candidate भी यहाँ डीसी को मिलने आए थे। तो चलिए सीधे वो candidate से मिलते हैं और उनसे सीधे जानते हैं कि उन्हें क्यों लग रहा है कि उन्हें डिप्राइव किया गया है। तो हमारे साथ बने रहिए और देखिए हमारा पूरा रिपोर्ट। हम जिस candidate के बारे में बात कर रहे थे, तो अभी वो हमारे साथ है और if I am not wrong वो अभी डीसी सर से भी मिल के आए, लेकिन उन डीसी सर से क्या बात हुआ वो हम बाद में जानेंगे। लेकिन पहला हम जानना चाहेंगे कि आपको क्यों डिप्राइव फील हो रहा है, एग्जैक्टली मुद्दा क्या है, लोगों को बताइए।
Okay, thank you Arunachal Today for the coverage. Okay, तो फिर आज थ्रू मीडिया में ये इश्यूज़ के ऊपर मैं बोलना चाहूँगी कि एक एडवर्टाइजमेंट निकला था, आ, क्या बोलते हैं, एडिक्शन ट्रीटमेंट फैसिलिटीज़ के लिए नामसाई हॉस्पिटल की तरफ से। ओके, एंड then उसमें लिखा था कि all the citizens of India अपना एप्लीकेशन डाल सकता है, वो लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो जिसके लिए मैंने भी अप्लाई किया था एंड जिसके लिए मुझे रिटन, क्या बोलते हैं, मैंने रिटन भी दिया है एंड then written crack करने के बाद मेरा वाइवा भी हुआ है एंड वाइवा भी मैं सिलेक्टेड हो गया, ठीक है। एंड then written इसका मैंने uh, इसका एडवर्टाइजमेंट निकला था फोर अक्टूबर 2023 को एंड then इसका रिजल्ट निकला था नवंबर ट्वेंटी एट टू को। एंड then result निकलने के बाद Appointment Letter नहीं मिलता है हमें, मुझे नहीं और बाकी थ्री पोस्ट के लिए भी हुआ था, जो कि है doctor, nurse, data operator and then मेरा पोस्ट वाला जो, हाँ हाँ कॉन्ट्रेक्चुअल था काउंसलर के लिए।
हम्म। ये कॉन्टिजेंसी था ना? हम्म, हाँ।
एंड then हमारे Appointment Letter नहीं मिलता है तो फिर मैं आ, क्या बोलते हैं, एमएस मेडिकल सुपरिंटेंडेंट वहाँ पे खबर लेने के लिए आता है तो फिर बोला है आ, वैसे तो यहाँ पे आ, क्या बोलते हैं, अपॉइंटमेंट का डिले होने का दो रीज़न है। एक जो क्या बोलता है, बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन कंप्लीट नहीं हुआ है and then second one is that क्या बोलते हैं, जो मेरा काउंसलर जो पोस्ट है उसमें कोई कोई ग्रुप ऑफ पीपल ने ऑब्जेक्शन डाला है कि मतलब काउंसलर के लिए आ, क्या बोलते हैं, अदर डिस्ट्रिक्ट को लिया जा रहा है, जो दे आर नॉट एक्सेप्टिंग, मतलब लोग जो नामसाई डिस्ट्रिक्ट का है उसको ही लेना है।
हम्म,
एंड then वही काउंसलर पोस्ट का कारण मतलब बाकी तीनों को भी अपॉइंटमेंट दिया नहीं जाता है।
हम्म,
देन एंड देन मतलब इसके ऊपर में डिस्कशन हो रहा है बोला है उसने, एंड देन डिस्कशन होने का बाद Appointment Letter सबको दिया जाएगा बोला।
हम्म,
एंड देन उसके बाद फिर भी Appointment Letter दिया नहीं जाता है तो फिर एंड देन मैं फिर से आता है तो फिर बोलती ट्वेल्व को एक बोर्ड बैठेगा, ट्वेल्व को बोर्ड बैठेगा तो उसमें क्या बोलते हैं डिस्कस करेगा कि मतलब रिगार्डिंग काउंसलर का पोस्ट के लिए उसमें डिस्कशन होगा बोला है। एंड then twelve का बोर्ड का बाद ही पता चलेगा कि ये पोस्ट के लिए क्या होगा आगे जाके Appointment लेटर दिया जाएगा कि नहीं दिया जाएगा।
हम्म।
Then मैं ट्वेल्व का बाद मैं वेट करता है एंड then ट्वेल्व फरवरी 2024 को।
twelve कौन सा मंथ? हम्म।
तो फिर मतलब मैं वेट करता है then वहाँ से मुझे खबर मिलता है कि बाकी जो तीन पोस्ट है जो है डॉक्टर, नर्स और उसके बाद है डाटा ऑपरेटर, वो तीनों को Appointment Letter दिया जाता है एंड then वो लोग ज्वाइनिंग भी कर लेता है। Then उसके बाद मैं फिर से मेडिकल सुपरिंटेंडेंट के ऑफिस में आता है तो फिर मैं खबर लेते हैं सर बाकी लोगों को तो ऐसा ऐसा कर दिया गया है, Appointment Letter दी गया है एंड then मेरा तो फिर उसके बाद वो बोला है मतलब अ, क्या बोलते हैं एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू दी मतलब जो बोर्ड मेंबर के थ्रू दी एक रिपोर्ट आने बाकी है, वो रिपोर्ट आ जाएगा उसके बाद ही हम लोग Appointment Letter दे पाएगा।
हम्म। हम्म।
एंड then उसके बाद I was waiting मतलब कब आएगा बोल के, तो फिर उसके बाद क्या बोलता है अ, मैं कहीं मतलब मैं डीसी को भी मिलने आया था तो फिर डीसी मतलब बिजी था, तो फिर लकीली आज डीसी से मिल पाया है, तो फिर मैंने डीसी सर को भी इसके बारे में पूछा है, तो फिर डीसी सर बोल रहे हैं कि मतलब इसके ऊपर और एक बार बोर्ड बैठा जाएगा एंड then board में जो रिजल्ट आएगा क्या बोलते हैं वही होगा, मतलब अकॉर्डिंग टू बोर्ड जिसे सिलेक्शन किया जाएगा वही सिलेक्टेड होगा।
हम्म।
तो now my question is that अभी क्या बोलते हैं अगर ये सब चीज़ ही होना था तो मेरा एप्लीकेशन, मेरा जो रिज्यूम है वो क्यों एक्सेप्ट किया है? अगर अदर डिस्ट्रिक्ट को लेना ही नहीं था तो चलो एक्सेप्ट तो कर ही लिया, वहाँ पे मेरा रिजेक्ट कर देना चाहिए था।
हम्म। हम्म।
एंड then जब एक्सेप्टेंस हो ही गया है तो मुझे रिटर्न के लिए भी बुलाया गया, इंटरव्यू भी लिया गया, मतलब सिलेक्शन भी क्यों किया है मुझे, है कि नहीं?
हम्म।
अरे अभी जब सिलेक्शन हो ही गया तो मैं भी तो वही एक्सपेक्टेशन से बैठेगा कि मुझे मिल गया है जॉब, है कि नहीं बोलो तो ना।
हम्म।
ताकि ज- जहाँ तक बात यह है कि जा- जिस जिसको सिलेक्टेड किया गया है वो लोगों को तो अपॉइंटमेंट मिल चुका है, ओनली मुझे छोड़ के।
अभी ज्वाइनिंग कर लिया उन्होंने?
हाँ, वो लोग ज्वाइनिंग भी कर चुका है।
हाँ।
Now my question is that क्या बोलते हैं अगर अदर डिस्ट्रिक्ट को लेना नहीं था तो वो लोग एडवर्टाइजमेंट भी इस तरह से नहीं देना चाहिए था। नो डाउट वहाँ पे एक क्लोजर है, मतलब प्रिफरेबल मतलब फर्स्ट प्रेफरेंस नामसाई डिस्ट्रिक्ट का candidate को ही दिया जाएगा, तो चलो वो भी एक्सेप्टेबल है, मेरा तरफ से वो भी कंप्लेन नहीं है।
हाँ। हाँ।
तो फिर मतलब उ- उसको प्रेफरेंस देना था तो सिलेक्शन में उसका नाम लेना था ना, उसका नाम आना था ना, मेरा नाम क्यों आया है, है कि नहीं ना।
हम्म। हम्म।
Now my question is that क्या मैं अ, क्या बोलते हैं वहाँ पे एडवर्टाइजमेंट दिखाया गया कि all the citizens of India ना, है कि नहीं, वो ये पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म।
तो फिर मैं क्वेश्चन इस क्या मैं सिटीजन्स ऑफ इंडिया का मतलब अ, मैं सिटीजन्स ऑफ इंडिया नहीं हूँ क्या, है कि नहीं? तो फिर अब मुझे वैसा राइट्स दिया गया है, इसलिए मैंने भी अप्लाई किया है ये चीज़ के लिए। अभी मिल जाने के बाद फिर बोलते हैं और एक बेट बोर्ड बैठना पड़ेगा, उसके बाद ही पता चलेगा, जबकि मतलब रिटर्न वाइवा सबका रिजल्ट निकल चुका है एंड इसके ऊपर ट्वेल्व को भी एक बोर्ड बैठ चुका है जो है ट्वेल्व फरवरी 2024, फिर से और एक बोर्ड बैठ बैठा जाएगा बोला है।
और ये तो था आपने अभी जो बताया, आपने हम हमें ऑफ the camera भी बता रहे थे कि ये जॉब मिलने के कारण है, आप पहले भी कुछ जॉब कर, क्या है उसके बारे में?
हम्म। हाँ, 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 हाँ। हाँ, इसलिए सिलेक्शन में मेरा नाम आया है तो फिर ये तो मेरा क्या बोलते हैं होम डिस्ट्रिक्ट का पास ही था, तो फिर मैंने वो जॉब छोड़ दिया है कि नहीं, ताकि घर के पास ही मुझे मिलो एंड इसलिए मेरा फैमिली और मेरे लिए भी ये जॉब कंफर्टेबल था बोल के मैंने वो सब चीज़ छोड़ के अभी मुझे पता चलता है कि फिर से बोर्ड बैठा जाएगा एंड then उसमें डिसाइड होगा कि मुझे लेना चाहिए कि नहीं, जबकि मैं मतलब रिटर्न वाइवा देने का बाद मैं मेरिट लिस्ट में हूँ,
और मैम क्योंकि अभी आप डीसी को मिले तो आपने ये पॉइंट नहीं रखा कि आप पहले जॉब करते थे तो ये भी इसको देखो तो अ, कौन रिस्पॉन्सिबल लेगा ये चीज़ को लेकर आपने सवाल रखा तो उनके तरफ से क्या रिस्पॉन्स आया?
हाँ हाँ मैंने डीसी सर ने बस वही बोला है, अभी फिर से एक बोर्ड बैठेगा तभी डिसाइड होगा। उसने ये बोला है मतलब मैं किसी का एक मतलब क्या बोलते हैं किसी को बायसनेस भी नहीं मतलब ना है कि नहीं, वो मतलब वो फुल्ली ये बोर्ड का रिजल्ट का ऊपर में वो डिपेंडेंट है।
डिपेंड करेगा।
हाँ, अभी वो बोर्ड जिसे सेलेक्ट करेगा उसको मतलब Appointment Letter दिया जाएगा।
तो तो आखिर में आप क्या कहना चाहेंगे स्पेशली क्योंकि एडवर्टाइजमेंट जो आपने दिखाया है मैं दर्शकों को बताना चाहूँगी उनकी तरफ से जो हमें डॉक्यूमेंटेशन दिया गया था जो अभी वो खुद भी पकड़े हैं तो उसमें क्लियरली लिखा गया था कि एडवर्टाइजमेंट जो मेडिकल सुपरिटेंडेंट ऑफ नामसाई के द्वारा दिया गया तो इसीलिए मैम ने जैसे बताया कि वो बार बार जो एमएस को भी मिलने गए तो रेस्पॉन्स ठीक से नहीं आया तब आखिर में जाकर डीसी से वो मिले हैं।
हम्म, हम्म,
तो अभी जैसे इनके साथ बोल लीजिए मान लीजिए अक्टूबर से हुआ नवंबर को रिजल्ट निकला एंड then आप घूम ही रहे हैं पोस्ट टू पिलर जा रहे हैं कह सकते हैं तो जस्ट इन केस अगर इन फेवर नहीं आता है अभी जैसे डीसी ने क्लियरली बता दिया कि जब तक आ, उन वो डिपेंड करेगी कि इंक्वायरी कमेटी की तरफ से क्या रिजल्ट आता है तो अगर जस्ट इन केस आपके फेवर में नहीं आता है तो आप क्या कहना चाहेंगे ये मुद्दा को लेकर आप कंटिन्यू करोगे या फिर आप एक्सेप्ट करोगे जो भी बोर्ड का रिजल्ट निकलता है?
हम्म। घूम ही रही है। नहीं, अगर अ, अ, मैं बोर्ड का रिजल्ट के लिए वेट करेगा and it's like I have very positive ना, it's like अभी जो भी बोर्ड मेंबर जो भी बैठने वाला है I believe that वो एक पॉजिटिव रिजल्ट ही लेगा, है कि नहीं। आज मैं क्वालिफाइड है इस पोस्ट के इसलिए तो मुझे सिलेक्शन किया गया है, क्योंकि ये तो ये जो ये जो भी पोस्ट है क्या बोलते हैं इसका तो एक प्रॉपर चैनल छोड़ ही गया है ना, किसी का बैकडोर एंट्री तो नहीं है इसके लिए। वाइबा हुआ, रिटर्न हुआ एंड then viva में भी जो जितना भी पैनल बोर्ड मेंबर्स थे वो लोग भी तो क्वालिफाइड है, डिग्निफाइड है, इसलिए तो आज वो बोर्ड मेंबर बने हैं। एंड क्या बोलता है I believe वो लोग ने भी एक जस्टिस रिजल्ट ही दिया होगा, है कि नहीं। वो लोग भी मैं क्वालिफाइड है इसलिए वो लोग ने मुझे भी मुझे सिलेक्शन किया है, है कि नहीं। एंड आगे भी मैं बिलीव करता है कि जितना भी अभी बोर्ड मेंबर बैठे वो लोग एक जस्टिस रिजल्ट क्या बोलते हैं जस्टिस सोल्यूशन ही निकलेगा इसके लिए, इसके ऊपर। एंड then अगर उससे भी नहीं हो पाया तो it's like मुझे लीगली जाना पड़ेगा, क्योंकि being a citizen of India मेरा भी राइट है, है कि नहीं। एंड then uh, मैं अभी भी बोलना चाहता आई क्या बोलता है the thing is that local को प्रेफरेंस दिया गया है ना, उसमें भी मेरा कुछ इश्यूज नहीं है, कुछ प्रॉब्लम है, लेकिन the thing is that वो लोग को अगर दिया गया तो सिलेक्शन में भी वो लोग का नाम देना चाहिए था, बिना वजह का मुझे क्यों हैरेस किया है। मुझे नहीं, अगर कोई भी हो मेरा जगह में कोई भी हो, वो भी तो होप्स लेके बैठेगा ना, अच्छा मुझे जॉब मिल गया है मैं ये जॉब करेगा। एंड then इतना होप्स होने का बाद चलो अगर नहीं भी होता तो वो पहले बोल देता नहीं हो पाएगा, मुझे फाइव मंथ सिक्स मंथ मुझे स्टॉप करके रखा है, मेरा लाइफ तो स्टॉप होके बैठा है ना। तो वही है चीज़ जो मैं यही अपील करेगा जो आगे बोर्ड बैठना जा रहा है, मतलब जो भी हो एक जस्टिस है कि नहीं?
डिलीवर करें।
हाँ जस्टिस डिलीवर करे ताकि किसी का इनजस्टिस ना हो है कि नहीं? वही है thank you.
Ji thank you so much ma'am and जैसे मैम ने कहा कि अ, अभी भी वो despite five to six months wait करने के बावजूद भी एक पॉजिटिव वो थॉट रख रहे हैं कि जो इंक्वायरी कमेटी जो डीसी ने उन्हें कहा है कि बोर्ड मेंबर के और जो भी अ, उनकी तरफ से कम आउट निकलेगा वो ही वो एक- वही वो डिलीवर कर सकते हैं, ना ही वो नौकरी दे सकते हैं ना ले सकते हैं, इस तरह के उनको कहना है, इस तरह के कहना है। फिर भी हम कोशिश करेंगे डीसी से मिलकर उनसे अपडेट लेने के लिए ये इशू को लेकर दो ऑलरेडी उन्हें कह दिया है, हम सवाल वही रखना चाहेंगे अगर एडवर्टाइजमेंट कंसर्न डिपार्टमेंट के द्वारा ही निकला गया है तो क्यों ऐसा रुका जा रहा है और कौन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाला है। जैसे मैम ने ऑलरेडी कह दिया है कि पहले ये जॉब से पहले वो ऑलरेडी जॉब करती थी, लेकिन जस्ट because कि उनका रिजल्ट में सेलेक्टेड निकला, उन्होंने प्रीवियस जॉब को छोड़ दिया, तो वो जॉब को लेकर अभी कैसे ना घर का ना घाट का इस तरह कर दिया है। तो ये सवाल हम पूछेंगे कि कौन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाला है और बोर्ड मेंबर के बारे में जानेंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। तो जैसे आप सबको पता चल ही गया होगा, इस वक्त हम हैं डीसी नामसाई के ऑफिस में और उनसे मिल तो नहीं पाए हमने, लेकिन सीधा सवाल रखा रिगार्डिंग जो candidate उनकी तरफ से वो क्या, उनका कहना है कि उन्हें डिप्राइव किया गया है। तो हमने सवाल जो रखा डीसी से सीधा कि जो एडवर्टाइजमेंट में जो भी निकला उसको लेकर कौन रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाला है, तो उनकी तरफ से कहा गया है कि कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी लेने वाला नहीं है। एज ए candidate को उन्होंने, मैं कोट करी और ये कोट करने के लिए जो डीसी नामसाई से मैंने परमिशन लिया था थ्रू टेलीफोनिक, तो उनकी तरफ से कहा गया है हम कोट कर सकते हैं। उन्होंने कहा, जब हमने सवाल रखा था कि जो ऑलरेडी उन्होंने जो पहले प्रीवियस जॉब करती थी, सिलेक्शन होने के बाद में उन्होंने उसे छोड़ा, उसके बाद इसके लिए वेट किया, तो डीसी की तरफ से सीधे तौर से कहना था कि उन्होंने क्यों छोड़ा जॉब, इस तरह के उनका सवाल उसका कहना था। और साथ ही साथ जो लोग यहाँ के जो some of the group group of people ने जो कंप्लेन दिया उसको लेकर भी एक कमेटी, इंक्वायरी कमेटी बिठाई गई है जिसको हेड कर रहे हैं एडीसी नामसाई और कुछ बोर्ड मेंबर्स रखा गया है। तो उनके तरफ से सीधा कहना था कि वो कुछ नहीं कह सकते, कुछ नहीं कर सकते, वो बस डिपेंड कर रहे हैं कि जो जो इंक्वायरी कमेटी बिठाई गई उसके तरफ से क्या आउटकम निकलता है उसके बाद ही वो कह, उसके तरफ उसके बाद ही वो कह सकेंगे। तो हमारा सवाल सीधा रहेगा डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से और कंसर्न मेडिकल डिपार्टमेंट से जो ब्रांच है नामसाई का, कि अगर आपको इस तरह का नौटंकी दिखाना ही है आखिर में जाकर, तो आपको एडवर्टाइजमेंट भी प्रॉपर वे से, विद प्रॉपर क्लोजर आपको प्रोड्यूस करना चाहिए, फिर कह सकते हैं एडवर्टाइज करना चाहते हैं। जैसा भी जो मैम है उन्होंने भी कह दिया और जैसे हमें भी जो डीसी ने कहा है कि इंक्वायरी कमेटी का जो रिपोर्ट है उसके लिए वो इंतज़ार करेंगे, तो हम कहेंगे कि हम भी इंतज़ार करेंगे कि हम देखेंगे कि कितना ये डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और इंक्वायरी कमेटी जस्टिस को डिलीवर करती है कि नहीं और क्या रिपोर्ट में आउटकम निकलता है। तो हमारे साथ बने रहे, हम लगातार ये रिपोर्ट को लेकर फॉलो अप करते रहेंगे।